आतंकबादी घटना है और इसमें माने नयाले द्वारा दो सिद्ध किया गया है। इस घटना में एक सवा साल की बच्ची की भी जान गई थी संकट मोचक मंदिर भीडवार वाला इस्थान है देश-विदेश से बहुत सारे तीर्थ्यात्रि यहां आते हैं और मंदिर में हर समय हजारों की तादाद में लोग मौजित रहते हैं इस मंदिर की विशिष्टा और है कि यहां अंशूच विवाह ते हैं प्रति दिन होते हैं इसलिए नव दंपती विवाहित और उनके परिवारों के लोग भी आते इसलिए वहाँ पर प्रति दिन सामके समय कापी भीढ रहती है ये सीरियल बम कंड था एक की समय में एक साथ दो इस्थानों पर बंबिस्पोर्ट हुआ और एक इस्थान पर बिना विस्पोर्ट हुआ बंब बरामद हुआ था 16 निर्दोस लोगों की जाने गई थी यह जो प्रिजेंट मुकतमादा मैंने पहले में बताया कि उसमें साथ लोगों की जाने गई हैं 76 लोग अपंग हुए हैं गायल हुए हैं और गायलों के परिवारों ने अपने आत्मी जनों को खोया उनकी पीड़ा है उनका दर्द है जम्मो भाटक पर जो जीवी तवस्था में बंब बिलाता वह इतना विनाशकारी था कि यदि भट जाता तो 200 मीटर की छेत्र में सब कुछ नस्ट कर देता सब्सक्राइब के लिए ऐसे चिन्ट की तशास्मिद गाटवाला मामला है इसमें बंब प्लांट किया गया था जम्मो भाटक जम्मो भाटक के सामने रेलिंग के पास लगाया गया था इस बंब को और यह डिफ्यूस कर दिया गया था परामत हुआ था और तब तक फासी पर लटकाया जाएगा जब तक कि उसकी मृत्यू नहीं किया जाएगा जब तक कि माननी उच्छी नहाले से उसे पुष्ट ना कर दिया जाएगा इसमें इस मुकदमे में धाराएं और भी लगी थी 307, 326, 324 और ये 307 में 10 वर्ष के सेश्रम कारावास और 30,000 रुपे का अर्थदंड अर्थदंड ना अदा करने पर एक वर्ष के सेश्रम कारावास की सजाएगा दूसरी धारा है 326, इसमें 7 साल की सजा की गई है और 20,000 रुपे का अर्थदंड है और अर्थदंड अदाना करने पर 6 महा का सेश्रम कारावास 324 में दो साल की सजा और 5000 रुपे का जुर्माना अर्थदंड अदाना करने पर इसकी एवज में एक दो महा की साधारण कारावाज की सजा बगतनी होगी 303 विश्पुटक पदार्थ अदिनियम के अंतरगत शैसरम आजीवन कारावाज 50,000 रुपे का अर्थदंड और अर्थदंड अदाना करने पर दो साल की सजा और 4 विश्पुटक पदार्थ के अदिनियम के अंतरगत 10 वर्ष की सजा और 30,000 रुपे अर्थदंड से दंडित किया गया है पांच विश्पोटक पदार्थ अधिनियम के अंतरगत दस वर्ष के सहिश्रम कारवास और तीस अजार रुपे के अर्थतंड सी दंडित किया गया है अर्थतंड अधान करने पर एक साल का सहिश्रम कारवास इसी के साथ इसमें 15-16 विदिवरुद क्रिया कलाप अधिनियम की धराएं लगी थी तो उसमें भी सहिश्रम आजिवन कारवास और 50 हजार रुपे के अर्थतंड से दंडित किया गया है और तितंड अधान करने पर दो साल के सहिश्रम कारवास की सजा ये सारे जितनी दो सिद्धी की सजाएं है ये सब एक साथ चलेंगी ठीक है इसके अलावा वकिल साब संकट मोचन मामले में फैसला आया है और इसमें साथ लोग मारे गए थे 26 लोग गायल हुए थे गायल में कुछ अपंग भी हो गए थे 47 गवा अव्योजन की और से पेश किये गए और तीन बचाव साक्षी पेश किये गए थे दूसरा जो विदिवरुत क्रियाकलाप अधिनियम का मामला था उसमें भी यही गवा थे 46 गवा और तीन बचाव साक्षी थे ठीक है विदिवरुत क्रियाकलाप अधिनियम इसके अंतरगर्थ 50,000 रुपे का आर्थिक जंड और शहिसरम आजीवन कारावास की सजा दी गई है